Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor Ashok Yadav. Krishna magnet mind में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। हम लोग बात कर रहे हैं isolation एंड Speciation के विषय में। प्रीवियस वीडियो सेगमेंट्स में हम लोगों ने एलोपैट्रिक Speciation को बहुत अच्छे से जान लिया है। आज आइए इस वीडियो सेगमेंट से हम लोग बात करेंगे Peripatric Speciation के विषय में। हम देखते हैं कि Peripatric Speciation क्या है और इसमें क्या कौन-कौन से मुख्य चीज़ें होती हैं। When small group of individuals break off from the large group and, uh, form a new species, it is called as the peripatric speciation. जब पेरेंटल पॉपुलेशन में से, जब फादर लैंड में से कोई एक छोटा सा ग्रुप, स्मॉल ग्रुप आइसोलेट होकर कहीं अन्यत्र जाकर बस जाता है और वो अपना इंडिपेंडेंट जीवन यापन करने लगता है, तो इस प्रकार के स्पीसीज फॉर्मेशन को, इस प्रकार के Speciation को हम Peripatric Speciation कहते हैं। अगर हम थोड़ा सा रिजेंबल करके देखें कि what is the difference between peripatric speciation as well allopatric speciation, तो एलोपैट्रिक Speciation हम लोगों ने देखा था कि उसमें पेरेंटल पॉपुलेशन में से या फिर फादर लैंड में से एक बड़ा सा ग्रुप आइसोलेट होकर बाहर पृथक हो जाता था ना, अर्थात वहाँ बड़ा सा ग्रुप निकलता था। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ एक स्मॉल ग्रुप आइसोलेट हो रहा है, किससे? लार्ज ग्रुप से। अर्थात पेरेंटल पॉपुलेशन में से एक स्मॉल ग्रुप आइसोलेट होकर बाहर जीवन यापन करने के लिए आइसोलेट हो जा रहा है, तो इस प्रकार के स्पीसीज फॉर्मेशन को हम Peripatric Speciation कहते हैं। As in allopatric speciation, physical barriers make it impossible for the members of the group to interbreed with one another. अगर हम देखें तो एलोपैट्रिक Speciation में भी क्या होता था, एलोपैट्रिक Speciation हम लोगों ने देखा था कि फिजिकल बैरियर्स या जिसको हम ज्योग्राफिकल isolation कहते थे, फिजिकल बैरियर्स एक कारण बन जाता था आइसोलेट करने के लिए, किसको? पेरेंटल पॉपुलेशन से न्यू ग्रुप को अलग करने के लिए। अर्थात जो पेरेंटल पॉपुलेशन से जो नया ग्रुप, आ, आ, अलग हो रहा था उसमें एक फिजिकल बैरियर कारण बन रहा था, उसका अवरोध बन रहा था, क्या उनको इंटरब्रीड करने से रोकने के लिए ना, अर्थात वो इंटरब्रीड नहीं कर पाते थे। क्यों? क्योंकि कोई वहाँ माउंटेन डेवलप हो जाता था, कोई कैनन डेवलप हो जाता था, किसी प्रकार का रिवर या ओशियन जो है, ये सब फिजिकल बैरियर्स के रूप में उभर कर सामने आ जाते थे, जिसकी वजह से उस ग्रुप के मेंबर आपस में इंटरब्रीड नहीं कर पाते थे। अर्थात जो पेरेंटल पॉपुलेशन से अलग हुआ एक ग्रुप था वो इंटरब्रीड नहीं कर पाते। सेम यही चीज़ Peripatric Speciation में भी होता है कि ये भी ज्योग्राफिकल isolation इसमें भी देखने को मिलता है, फिजिकल बैरियर्स देखने को मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ रिप्रोडक्टिव isolation हो जाता है। अर्थात ये दोनों मेंबर आपस में इंटरब्रीड नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि ये कोई ना कोई फिजिकल बैरियर इनका कारण बन जा रहा है। ठीक, The main differences between allopatric speciation and peri-, peripatric speciation is that in peripatric speciation one group is much smaller than the other. तो अब ये पूछा जाए कि अगर वहाँ ज्योग्राफिकल isolation वहाँ भी हो रहा है, यहाँ भी हो रहा है, और रिप्रोडक्टिव Isolation एलोपैट्रिक Speciation में भी हो रहा है, Peripatric Speciation में, तो फिर अंतर क्या है इन दोनों में? अंतर एक बहुत माइन्यूट है, बहुत छोटा सा अंतर है। अंतर ये है कि the differences between the allopatric speciation and peripatric speciation is that peripatric speciation में क्या होता है, one group is much smaller than the other. यहाँ ये देखा गया है कि अंतर केवल बहुत माइन्यूट है, बहुत छोटा सा अंतर ये है कि एलोपैट्रिक Speciation में जहाँ फादरलैंड से या फिर पेरेंटल पॉपुलेशन में से एक बड़ा ग्रुप बाहर निकलता था, वहीं यहाँ Peripatric Speciation में आप देख रहे हैं कि एक छोटा सा ग्रुप बाहर निकल रहा है। अर्थात ये कोई ओरिजिनल पॉपुलेशन है, इसमें से ये ज्योग्राफिकल Isolation हो रहा है, कोई अवरोध हो जा रहा है, जिसकी वजह से इस ग्रुप में से एक छोटा सा ग्रुप बाहर निकल जा रहा है। और इनका यहाँ ज़्यादा सिलेक्शन प्रेशर होने की वजह से, फूड हैबिट बदल जाने की वजह से, मेटिंग बिहेवियर बदल जाने की वजह से ये एक दूसरे के साथ इंटरब्रीडिंग नहीं करते हैं। इस प्रकार से ये स्वतंत्र स्पीसीज बन जाता है, जिसको हम Peripatric Speciation कहते हैं। यही माइन्यूट अंतर है। The unique characteristic of the smaller group are passed on to future generations of the group. अर्थात बहुत समय तक टाइम इंटरवल बढ़ने के साथ साथ देखा ये गया कि जो न्यू स्पीसीज पृथक होकर बाहर निकला था स्मॉल ग्रुप, उसका यूनिक कैरेक्टरिस्टिक डेवलप, अर्थात उसमें एक यूनिक, एक नया कैरेक्टरिस्टिक डेवलप हो गया, उसका जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक बदल गया, उसका बिहेवियर बदल गया, उसका नेचर बदल गया, उसका फूड हैबिट बदल गया, उसका मेटिंग बिहेवियर बदल गया, अर्थात वो बिल्कुल क्वाइट डिफरेंट हो गए अपने पेरेंटल पॉपुलेशन से। तो इस प्रकार के पॉपुलेशन को ही हम Peripatric पॉपुलेशन कहते हैं। आइए थोड़ा सा एग्जाम्पल और देखते हैं हम कि Peripatric Speciation में और क्या हो सकता है। This kind of speciation show migration of small individuals populations to an isolated niche. अर्थात इसमें ये देखा गया है कि इसमें बड़े ग्रुप में से, एक पेरेंटल पॉपुलेशन में से स्मॉल इंडिविजुअल्स बहुत कम ही, जैसे हम कहें कि एक हज़ार आबादी में अगर पेरेंटल पॉपुलेशन रह रहा है तो उसमें से दो चार मेंबर निकले हैं, तो दो चार मेंबर एक छोटा सा निकेल बना, बनाते हैं, एक पृथक होकर एक नया घर बना लेते हैं, एक नया अपना, अ, निवास स्थान बना लेते हैं। और इस प्रकार के प्रवजन, इस प्रकार का जो माइग्रेशन होता है, जो मूवमेंट होता है, Isolation होता है, वो क्या है? वो माइग्रेशन है। अर्थात ये माइग्रेट करके अपने पेरेंटल पॉपुलेशन से आइसोलेट होकर एक नया नीके बना लेते हैं, पृथक रूप से नीके बना लेते हैं। ये चीज़ Peripatric Speciation में देखने को मिलता है। अर्थात छोटे से बहुत कम मेंबर, दो चार मेंबर उसमें से निकल कर कहीं दूसरे जगह अन्यत्र जाकर बस जाते हैं। तो इस प्रकार की स्पीसीज फॉर्मेशन को Peripatric Speciation कहते हैं। Peripatric speciation is also an example of the founders effect. अगर Peripatric Speciation का सबसे अच्छा एग्जाम्पल देखें, उदाहरण देखें, तो वो फाउंडर्स इफेक्ट में देखने को मिलता है। हम नेक्स्ट वीडियो में फाउंडर्स इफेक्ट पर बहुत अच्छे से बात करेंगे, आपको बताएँगे फाउंडर्स इफेक्ट क्या होता है। तो Peripatric Speciation का सबसे अच्छा उदाहरण क्या है? Founders effect.
सो स्मॉल फाउंडिंग पॉपुलेशन, इसमें एक छोटा सा पॉपुलेशन देखने को मिलता है कि अपने पेरेंटल पॉपुलेशन से एक छोटा सा ग्रुप आइसोलेट होकर बाहर निकलता है। आइए इसको समराइज करके थोड़ा सा और अच्छे से जानते हैं। अगर हम इसको समराइज करके बात करें तो Peripatric Speciation क्या है? Peripatric speciation occurs when a small group of the individuals break off from the main group to form a new species. Peripatric speciation वो होता है जिसमें पेरेंटल पॉपुलेशन में से, जिसमें अपने फादरलैंड में से एक छोटा सा, एक छोटा सा ग्रुप, एक स्मॉल ग्रुप आइसोलेट होकर बाहर चला जाता है, अन्यत्र बच, बस जाता है और इंडिपेंडेंटली एग्जिस्टेंस में आ जाता है। और इस प्रकार से उनका जो, अ, अ, फूड हैबिट है, उनका मेटिंग बिहेवियर है, उनका जो सिलेक्शन प्रेशर की वजह से उन पे जो, अ, उनका जो यूनिक कैरेक्टरिस्टिक डेवलप हो जाता है, तो अपने फादर से अर्थात अपने फादर पॉपुलेशन से वो रिजेंबल नहीं करेंगे, बिल्कुल मैच नहीं करेंगे और एक नई स्पीसीज बना लेते हैं जिसका नाम होता है peripatric speciation. New species will become reproductively isolated, और जो ये न्यू, न्यू स्पीसीज बनी हुई है ये रिप्रोडक्टिवली भी आइसोलेटेड हो जाए, because they can not be, uh, interbreed together. वो दोनों आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते, जिसके वजह से उनका जीन एक्सचेंज नहीं हो पाएगा और वो क्वाइटली डिफरेंट हो जाएँगे, वो अलग ढंग से दिखेंगे, वो अलग ढंग से दिखेंगे। इस प्रकार से बहुत दिनों तक अगर ये चल रहा रहा, टाइम इंटरवल बढ़ता चला गया, तो ये क्या हो जाते हैं, एक नए स्पीसीज के रूप में डेवलप हो जाते हैं और इसी को तो Speciation कहते हैं। तो new species will becomes reproductively isolated from the main species and, uh, peripatric speciation has occurred. इस प्रकार से अगर हम देखें तो रिप्रोडक्टिव Isolation होने की वजह से जो न्यू स्पीसीज है वो अपने पेरेंटल पॉपुलेशन से क्वाइटली डिफरेंट हो जाता है। इस प्रकार से Peripatric Speciation का ओरिजिन होता है, उदय होता है। तो Peripatric Speciation कैसे बना, मैंने बता दिया कि ज्योग्राफिकल Isolation होने की वजह से इन दोनों में रिप्रोडक्टिव Isolation देखने को मिला, ये दोनों आपस में इंटरब्रीड नहीं किए, सिलेक्शन प्रेशर होने की वजह से, फूड हैबिट बदल जाने की वजह से इनका बिहेवियर चेंज हो जाता है, एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक डेवलप कर लेते हैं और लॉन्ग ड्यूरेशन तक चलने के बाद उनकी कैरेक्टरिस्टिक बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है। तो इस प्रकार का जो नया स्पीसीज फॉर्मेशन होता है, इस प्रकार के न्यू स्पीसीज फॉर्मेशन को ही हम Peripatric Speciation कहते हैं। अंतर केवल इतना है एलोपैट्रिक Speciation और Peripatric Speciation में कि एलोपैट्रिक Speciation में पेरेंटल पॉपुलेशन से एक लार्ज ग्रुप बाहर निकलता था, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ पेरेंटल पॉपुलेशन में से एक स्मॉल ग्रुप बाहर निकलता है जिसमें कुछ ही मेंबर बाहर जाते हैं और वो आइसोलेट होकर पृथक हो जाते हैं और अपना इंडिपेंडेंटली जीवन व्यतीत करते हैं। ठीक, तो उम्मीद है बच्चों आज हम लोगों ने आपसे डिस्कस किया Peripatric Speciation के विषय में। ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं एलोपैट्रिक Speciation. कल के वीडियो सेगमेंट हम लोग बा-, बात करेंगे पैरापैट्रिक Speciation, इसके बाद हम सिम्पैट्रिक Speciation के विषय में डिस्कस करेंगे। अगर बच्चों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने यार दोस्तों में, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुँचते रहें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेगमेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।